आज हम इस video में बात करेंगे आसमान में बादल कहां से आते हैं। video शुरू करने से पहले आप video को शेयर और लाइक कर दे और ऐसी ही video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बादल वायुमंडल का एक प्राकृतिक घटक है जो जल वाष्प संघनन की प्रक्रिया से बनता है। पृथ्वी के जल चक्र और वातावरण में पानी के अणुओं के व्यवहार की बुनियादी समझ की आवश्यकता होती है। इस video में हम तापमान, दबाव और आर्द्रता की भूमिका सहित बादल बनने की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। जब बादल बनना शुरू होते हैं तब वातावरण में पानी के अणु पृथ्वी की सतह से वाष्पित हो जाते हैं, जैसे कि महासागरों, झीलों और नदियों या पौधों से वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया के माध्यम से ये पानी के अणु जल वाष्प बन जाते हैं और वायुमंडल में ऊपर उठते हैं, जहां वे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसी अन्य गैसों के साथ मिल जाते हैं। जैसे ही जलवाष्प ऊपर उठता है, वातावरण के तापमान और दबाव में परिवर्तन होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि वायुमंडल को कई परतों में बांटा गया है, प्रत्येक का अपना तापमान और दबाव की स्थिति है। आमतौर पर वायुमंडल का तापमान बढ़ती ऊंचाई के साथ बढ़ता और घटता है, जबकि दबाव ऊंचाई बढ़ने के साथ घटता है। जैसे ही जल वाष्प ऊपर उठता है, यह ठंडा हो जाता है और पानी की छोटी बूंदों या बर्फ के क्रिस्टल में संघनित होने लगता है। संघनन की प्रक्रिया में जल वाष्प को संलग्न करने के लिए एक सतह की आवश्यकता होती है। वातावरण में ये सतहें धूल, नमक या अन्य पदार्थों के कणों की हो सकती हैं। इन कणों को संघनन नाभिक कहा जाता है, जो बादल बनने के लिए आवश्यक हैं। एक बार जब जलवाष्प संघनन नाभिक पर संघनित हो जाता है तो यह एक बादल बनाता है। आपको बता दें कि बादलों में भी प्रकार पाए जाते हैं। बनने वाले बादल का प्रकार तापमान, दबाव और वातावरण की कई कारकों पर निर्भर करता है। बादल चार मुख्य प्रकार के होते हैं: स्ट्रेटस या स्तरित बादल, क्यूमेलस या मेघपुंज बादल, सिरस बादल और निम्बस बादल। स्तरित बादल निचले स्तर के बादल होते हैं जो धूसर या सफेद रंग की एक सतत परत बनाते हैं। वे आमतौर पर घटाटोप या बरसात के मौसम से जुड़े होते हैं। मेघपुंज बादल भुलक्कड़ सफेद बादल होते हैं जो कपास की गेंदों की तरह दिखते हैं। वे गर्म, धूप वाले दिनों में बनते हैं और अच्छे मौसम से जुड़े होते हैं। सिरस के बादल पतले और पतले बादल होते हैं जो अधिक ऊंचाई पर बनते हैं। वे आमतौर पर मौसम में बदलाव का संकेत होते हैं। निम्बस बादल काले और अशुभ बादल होते हैं जो बारिश या आंधी लाते हैं। तापमान, दबाव और आर्द्रता के अलावा हवा के पैटर्न भी बादलों के निर्माण में भूमिका निभाते हैं। हवा के पैटर्न के कारण कुछ क्षेत्रों में बादल बन सकते हैं, जैसे कि पहाड़ों के पास या पानी के बड़े पिंडों पर।
उदाहरण के लिए, एक पर्वत श्रृंखला के ऊपर से बहने वाली हवा के कारण हवा ऊपर उठ सकती है और ठंडी हो सकती है, जिससे बादलों का निर्माण हो सकता है।
गाइस video कैसी लगी आपको? लाइक करिए, सब्सक्राइब जरूर करिए। मैं Yadav ji knowledge trick पर हमेशा इसी तरह की वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।